दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal तिहाड़ जेल से कोई कह रहा है साजिशें रच रहे हैं, कोई कह रहा है कि लीलाएं दिखा रहे हैं। केजरीवाल की तरफ से बार-बार जो कदम उठाए जा रहे हैं उससे आम आदमी पार्टी की जो क्रेडिबिलिटी है वो लगातार धूमिल होती हुई चली जा रही है। और दिल्ली की जनता जब Arvind Kejriwal को ऐसे कृत्य करते हुए देख रही है तो उन्हें पछतावा हो रहा है कि क्या यही Arvind Kejriwal थे, क्या यही आम आदमी पार्टी थी जिसको उन्होंने वोट दे करके दिल्ली की गद्दी पर बैठाया था। अब आज Arvind Kejriwal की राउज एवेन्यू कोर्ट में पेशी थी और इस दौरान जो कोर्ट में हुआ उससे सभी लोग हक्के बक्के रह गए हैं कि केजरीवाल और आम आदमी पार्टी उनकी जमानत के लिए और भारतीय जनता पार्टी और प्रशासन को बदनाम करने के लिए इतने नीचे भी गिर सकते हैं। कोर्ट में क्या कुछ हुआ और कोर्ट ने दरअसल क्यों केजरीवाल को फटकार लगाई है, इस रिपोर्ट में हम विस्तार से जानेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। ईडी की स्पेशल टीम ने कल ही Arvind Kejriwal को लेकर के राउज एवेन्यू कोर्ट में एक दावा किया था कि Arvind Kejriwal जानबूझ करके अनहेल्दी खाना खा रहे हैं। Arvind Kejriwal टाइप टू डायबिटिक हैं और वो लगातार इस तरीके का खाना खा रहे हैं जिससे उनका शुगर लेवल बढ़ेगा, वजन हो सकता है घटे और फिर मेडिकल ग्राउंड पर Arvind Kejriwal जमानत पर रिहाई मांगे कोर्ट से और ये केजरीवाल साजिशन दरअसल कर रहे हैं। आज इस मामले पर कोर्ट में सुनवाई हुई। Arvind Kejriwal के वकील अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से तमाम दलीलें पेश की गईं और अभिषेक मनु सिंघवी ने पहली ही नजर में एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के इन तमाम दावों को खोखला साबित कर दिया। ये कहने लगे कि ईडी की तरफ से जो दावे किए जा रहे हैं कि उनके मुवक्किल की तरफ से जेल में ऐसा खाना खाया जा रहा है जो कि केजरीवाल की शुगर को बढ़ा सकता है और उसके बेसिस पर वो जेल में जमानत की अर्जी दाखिल करेंगे, ये पूरी तरीके से गलत है। अब जैसे ही अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से इस तरीके का दावा किया जाता है, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की टीम तमाम फैक्ट्स लेकर के पहुंच जाती है कोर्ट में। ईडी की तरफ से जवाब दरअसल अभिषेक मनु सिंघवी की तमाम दलीलों का दिया जाता है कि उन्होंने एम्स में भी बात करी है और वहां के डॉक्टर्स ने भी ये चेतावनी दी है कि Arvind Kejriwal आम बिल्कुल बना खाएं, केजरीवाल जो खाना खा रहे हैं दरअसल वो उनकी सेहत में बड़े पैमाने पर कहीं ना कहीं दुष्परिणाम पैदा कर सकता है। और खास तौर पर आम को लेकर के चेतावनी दी क्योंकि आम अगर Arvind Kejriwal खाएंगे तो उनका शुगर लेवल अचानक से बहुत ऊपर बढ़ जाएगा। तो पहला तो फैक्ट ईडी की तरफ से यह पेश किया गया कि एम्स की तरफ से उन्हें यह रिपोर्ट में बताया गया है कि Arvind Kejriwal आम बिल्कुल ना खाएं, उनकी डायबिटीज बढ़ रही है।
दूसरा फैक्ट एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की तरफ से, या फिर यूं कहें कि दलील पेश की गई, उन्होंने कहा कि जेल प्रशासन की तरफ से उन्हें जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक Arvind Kejriwal वो डाइट का चार्ट फॉलो नहीं कर रहे हैं जो डॉक्टरों ने उन्हें प्रिस्क्राइब किया है। डॉक्टर्स की तरफ से जो डाइट प्लान उनको दिया गया है, Arvind Kejriwal उसको कतई फॉलो नहीं कर रहे हैं। मनमाना खाना उनके घर से आता है, जो उनकी ख्वाहिश होती है उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल वही खाना भिजवा देती हैं और जिसकी वजह से उनकी सेहत की स्थिति दरअसल हमें बिगड़ती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा ईडी की तरफ से यह भी दावा किया गया कि Arvind Kejriwal पिछले 22 साल से डायबिटिक हैं और जब वो जेल से बाहर थे तो अपनी सेहत का ख्याल रखते थे, टाइम पर इंसुलिन लिया करते थे, लेकिन अब जेल में Arvind Kejriwal इंसुलिन भी नहीं ले रहे हैं। आप लोग समझ सकते हैं कि Arvind Kejriwal इतने पुराने जो है डायबिटिक हैं, उसके बावजूद भी उन्हें इंसुलिन की कोई भी परवाह नहीं, इंसुलिन उनकी तरफ से नहीं लिया जा रहा है, तो ये साजिश नहीं तो और क्या समझा जाए। इसके अलावा जब Arvind Kejriwal से सवाल पूछे गए कोर्ट की तरफ से, तो केजरीवाल ने बहुत सारे दरअसल बहाने बनाए, कुल मिलाकर के ठीक जो है जवाब देते हुए नहीं दिखाई दिए। इतने ही नहीं, Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी शक के दायरे में दोस्तों इसलिए भी आ जाती है क्योंकि राउज एवेन्यू कोर्ट में जिस मुद्दे को लेकर के आज सुनवाई हो रही थी उसकी जो पिटीशन है वो Arvind Kejriwal पहले वापस ले चुके हैं। दरअसल केजरीवाल ने राउज एवेन्यू कोर्ट में परसों एक पिटीशन फाइल की थी और उसमें मांग की थी कि डेली 15 मिनट की जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है उनके बताए हुए डॉक्टर के साथ में कंसल्टेंसी के लिए जो है उनकी मीटिंग होनी चाहिए और उस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल को भी इंक्लूड किया जाए। अचानक से पता नहीं आम आदमी पार्टी को क्या होता है, उनके वकील पता नहीं किस तरीके की पट्टी पढ़ाते हैं Arvind Kejriwal को कि इस पिटीशन को कल वापस ले लिया जाता है। आप लोग समझ सकते हैं कि इधर Arvind Kejriwal अपनी पिटीशन वापस लेते हैं और उधर आम पूड़ी सब्जी इस तरीके की खबरें निकल करके सामने आती हैं कि Arvind Kejriwal जेल में मिठाई खा रहे हैं, आलू पूड़ियां खा रहे हैं, आम खा रहे हैं और फिर बाद में जब उनका शुगर लेवल बढ़ेगा, उनकी सेहत बिगड़ेगी तो मेडिकल ग्राउंड पर जमानत की गुहार लगाएंगे। Arvind Kejriwal ने तुरंत अपनी पिटीशन को वापस ले लिया। उन्हें लगा कि शायद अगर हम डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे तो डॉक्टर तुरंत रिपोर्ट जो है तमाम जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं या फिर तिहाड़ जेल का जो प्रशासन है उनको देगा और जैसे ही पता चलेगा कि सेहत में दरअसल स्थिति बिगड़ रही है उनकी, तो ये एक बड़ा मुद्दा बन सकता है, केजरीवाल एक्सपोज हो सकते हैं। फिर उन्होंने इस अपनी पिटीशन को वापस ले लिया। जैसे ही देखा कि राउज एवेन्यू कोर्ट में एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट Arvind Kejriwal की जो साजिश है उससे एक कदम आगे बढ़ते हुए Arvind Kejriwal का पूरा का पूरा कच्चा चिट्ठा राउज एवेन्यू कोर्ट में खोल दिया जाता है और फिर कोर्ट खुद बोलता है कि केजरीवाल का पक्ष इस पर सफाई दे। अब फिर आज Arvind Kejriwal की तरफ से पिटीशन डाली जा, जाती है और केजरीवाल की हिपोक्रेसी देखिए, केजरीवाल कोर्ट में कह रहे हैं कि क्या मैं एक टेररिस्ट हूं जो मुझे अपने डॉक्टर से 15 मिनट के लिए परामर्श के लिए भी टाइम नहीं दिया जा सकता। आप लोग समझ सकते हैं कि कोर्ट ने अभी तक इस पर कोई भी टीका टिप्पणी नहीं की, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने भी इस पर कोई भी आपत्ति दर्ज नहीं की, किसी को भी कोई भी दिक्कत नहीं है कि अगर केजरीवाल अपने डॉक्टर से परामर्श लेना चाहते हैं तो, लेकिन केजरीवाल खुद ही अपने आप इस तरीके की घटिया और बेतुकी बयानबाजी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनकी तरफ से दलीलें पेश की जा रही हैं। कोर्ट में केजरीवाल चीख चीख करके कह रहे हैं कि क्या जी हम टेररिस्ट हैं जो हमें 15 मिनट परामर्श करने के लिए भी वक्त नहीं मिल रहा है डॉक्टर्स के साथ में, किसने मना किया है? तो केजरीवाल की जो हिपोक्रेसी है और जो वो जेल में बैठ करके तमाम उधेड़ बुन में लगे हुए हैं कि कैसे भी करके हमें जेल से बाहर निकलना है और इसके लिए कुछ भी किया जाए, तमाम प्रक्रियाएं जो अपनाने में लगे हैं, लेकिन बार बार ईडी उनकी सभी जो है जो दांवपेच हैं दरअसल उनको फेल कर देती है। अब दोनों पक्षों की दलीलें सुन ली हैं। राउज एवेन्यू कोर्ट ने ईडी ने भी अपना पक्ष रखा था और Arvind Kejriwal की तरफ से भी पक्ष रखा गया था। फिर ईडी ने बड़ा आदेश जारी करते हुए ईडी से अपना 22 अप्रैल तक जवाब दाखिल करने के लिए कहा है और 22 अप्रैल को ही राउज एवेन्यू कोर्ट इस मामले को लेकर के अपना बड़ा फैसला सुनाएगा। अब देखना होगा कि Arvind Kejriwal कौन से मामलों को मुद्दा बना करके क्या तर्क दे करके अपनी जमानत पर रिहाई की मांग करते हैं और देखना होगा कि ईडी के पास में इतने दिनों की इन्वेस्टिगेशन के बाद में ऐसे क्या और सबूत हाथ लगे हैं जिससे केजरीवाल को तिहाड़ जेल में लंबे वक्त तक रहना पड़ेगा। बहरहाल इस मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।